पीसीबीएल के शेयरों में सात परसेंट का उछाल, कार्बन ब्लैक के दो ग्रेड के लिए पेटेंट हासिल करने के बाद चढ़े शेयर। इंट्राडे में स्टॉक ने दो सौ ग्यारह दशमलव पाँच शून्य रुपये के अपने बावन वीक हाई को छू लिया। दरअसल कंपनी को स्पेशलिटी ग्रेड और सरफेस मॉडिफाइड कार्बन ब्लैक से संबंधित इन्वेंशन के लिए दो पेटेंट मिला है। इस खबर के बाद कंपनी के शेयरों में तेजी आई है। पीसीबीएल के शेयरों में आज 12 अक्टूबर को करीब सात फीसदी की तेजी देखी गई। यह स्टॉक एनएसई पर तीन दशमलव सात चार फीसदी की बढ़त के साथ दो सौ चार दशमलव शून्य पाँच रुपये के भाव पर बंद हुआ है। वहीं इंट्राडे में स्टॉक ने दो सौ ग्यारह दशमलव पाँच शून्य रुपये के अपने बावन वीक हाई को छू लिया। दरअसल कंपनी को स्पेशलिटी ग्रेड और सरफेस मॉडिफाइड कार्बन ब्लैक से संबंधित इन्वेंशन के लिए दो पेटेंट मिला है। इस खबर के बाद कंपनी के शेयरों में तेजी आई है। कंपनी का बयान। एक रेगुलेटरी फाइलिंग में पीसीबीएल ने बताया कि उसे इंडियन पेटेंट ऑफिस द्वारा दो पेटेंट प्रदान किए गए हैं। कार्बन ब्लैक और उससे प्राप्त ऑक्सीकृत कार्बन ब्लैक के उपचार की प्रक्रिया टाइटल वाले खोज के लिए कंपनी को पेटेंट संख्या इन चार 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 आठ प्रदान किया गया। इसमें कहा गया है, यह पेटेंट इंक्स और कोटिंग एप्लीकेशन के लिए स्पेशलिटी ग्रेड कार्बन ब्लैक के मॉडिफिकेशन के लिए पीसीबीएल लिमिटेड की इनोवेटिव प्रोसेस के संबंध में है। दूसरा पेटेंट रबर कंपाउंड्स के प्रदर्शन में सुधार के लिए surface modified carbon black grade नामक एक आविष्कार के लिए दिया गया है। कंपनी ने अपनी एक्सचेंज फाइलिंग में कहा, यह पेटेंट फ्यूल एफिशिएंसी और टायर लाइफ में सुधार के लिए पीसीबीएल द्वारा विकसित इनोवेटिव कार्बन ब्लैक कंपोजिशन के संबंध में है। कैसा रहा है शेयरों का प्रदर्शन? इस साल अब तक पीसीबीएल के शेयरों में करीब साठ फीसदी की तेजी देखी गई है। पिछले छह महीनों में स्टॉक में अस्सी फीसदी का उछाल आया है। अप्रैल से जून तिमाही तक प्रमोटरों के पास कंपनी की इक्यावन दशमलव चार एक फीसदी हिस्सेदारी थी। तिमाही में एफआईआई और एफपीआई ने अपनी हिस्सेदारी शून्य दशमलव दो दो फीसदी से बढ़ाकर छह दशमलव पाँच छह फीसदी कर दी। म्यूचुअल फंडों ने भी अपनी हिस्सेदारी एक फीसदी बढ़ाकर छह दशमलव शून्य पाँच फीसदी कर दी। कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो शून्य दशमलव तीन तीन है, जिसका मतलब है।